Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग reliancecommunicationltd के ऊपर बात करेंगे, लेकिन शुरू करें उससे पहले आपसे दो रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। पहली रिक्वेस्ट कि अगर आपको demataccount ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक ड्रॉप किया गया है, उसे क्लिक करके आप चाहें तो upstox में अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दूसरी रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप इस चैनल को financemarket को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि आपको किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो हम बात कर रहे हैं reliancecommunicationltd के अंदर। देखिए, कल 24 जून 2021 को 4.65 के लोअर सर्किट के ऊपर लॉक हो गया था। अगर आप देखें तो 4.95 का ओपन प्राइस था और 4.65 का लो और फोर फाइव पॉइंट ज़ीरो फाइव का हाई बनाया। 5.05 इसका अपर प्राइस बैंड लगा हुआ था। इसका 52 वीक हाई भी 5.05 ही है एनएसई के ऊपर और लो 1.25 का है। हालांकि बीएसई के ऊपर देखेंगे तो इसके 5.49 का हाई बना चुका है और यहाँ पे जो लोअर सर्किट है वन, अ, फाइव पॉइंट ज़ीरो वन का था, यहाँ पे भी लोअर सर्किट लग चुका है। अगर हम टोटल ट्रेडेड वॉल्यूम की बात करें तो 14 करोड़ 26 लाख 85,759 शेयर्स ट्रेड किए गए एनएसई के ऊपर, जहां पे 77.15% की डिलीवरी है। बीएसई के ऊपर two crore eighty five lakh forty three thousand four hundred twenty nine shares trade हुए, जहां पे 51.61% की डिलीवरी है। मार्केट कैप देखें तो इस कंपनी की आज एनएसई के ऊपर 1285.97 करोड़ रुपए है और बीएसई के ऊपर 1385.53 करोड़ रुपए है। तो हम बात करें कि reliancecommunicationltd में लोअर सर्किट क्यों लग गया, तो देखिए, आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा पैनिक मत होइए, क्योंकि आप लोगों को बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो अब ये बोलेंगे कि अब ये वापस अपने ओरिजिनल लेवल के ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है वन पॉइंट समथिंग समथिंग पे। इस तरीके से लोग, बहुत लोग मिल जाएंगे बोलने के लिए। लेकिन मैं यहाँ पे आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे रिवर्सल आज से ही शुरू हो जाएगा या कल से शुरू हो जाएगा। देखिए, इतने दिनों से लगातार आपने देखा कि इसके अंदर अपर सर्किट लगता हुआ दिखाई दे रहा है। एक मोनोटोनस इंक्रीजिंग ग्राफ 30 डिग्री की लाइन बनाती हुई ऊपर की तरफ जा रही है। तो देखिए, कहीं ना कहीं गिरावट तो होना ही था, लेकिन गिरावट अभी तक क्यों नहीं हुई, अभी तक क्यों नहीं हुई, आज ही क्यों, कल क्यों हुई, तो इसके पीछे का कोई लॉजिक नहीं है। देखिए, रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड की एजीएम थी, बताइए 24 जून को एजीएम थी कि नहीं थी, और एजीएम थी तो उस हिसाब से तो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के स्टॉक को ऊपर भागना चाहिए, लेकिन ऐसा तो हुआ नहीं। रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड में भयंकर गिरावट हमें देखने को मिली कल।
समझ रहे बात को? तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के अलावा adaggroup के जितने भी स्टॉक्स हैं, चाहे हम रिलायंस कम्युनिकेशन की बात करें, चाहे रिलायंस कैपिटल की बात करें, चाहे रिलायंस नेवल की बात करें, चाहे और भी कोई कंपनी हो adaggroup की हो, रिलायंस होम फाइनेंस लिमिटेड को छोड़ करके सभी के अंदर आपको लोअर सर्किट लगा हुआ दिखाई दिया कल, राइट। तो इस तरीके से देखिएगा ये लोअर सर्किट कहीं ना कहीं एक ट्रेंड भी था। आप देखिएगा कल आपने नोटिस किया होगा कि जितने भी पेनी स्टॉक्स थे जिन सभी में एक हमें बुलिश पैटर्न देखने को मिला था लंबे समय से, लगभग कई महीनों, कई हफ्तों से, वो बुलिश पैटर्न टूटता हुआ नजर आया, वो लोअर सर्किट में कन्वर्ट होता हुआ नजर आया था। आपने नोटिस किया होगा, बहुत सारे स्टॉक्स में मैंने नोटिस किया था। तो आर कॉम उनमें से हट के नहीं है, आर कॉम उनमें ही आता है। और रही बात ये लोअर सर्किट के रुकने की, तो देखिए ट्रेन की चलने की डायरेक्शन पीछे की तरफ हो चुकी है, लेकिन मुझे लगता है कि धीरे-धीरे रिटार्ड होगी। समझ रहे बात को? रिटार्ड होने का मतलब समझते हैं, यानी अपने पीछे के जाने वाली स्पीड को धीरे-धीरे कम करके एक जगह स्टेशन होगा जहाँ पे रुकेगी, और वहाँ पे अगर कुछ लोग लोड हो जाएंगे तो हो जाएंगे, फिर रिवर्सल मुझे लगता है शुरू होगा। देखिए अभी फाइव जुलाई जो है, फिफ्थ जुलाई काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है, क्योंकि उस दिन सुप-, आ, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल जो है SBI, state bank of India के से जुड़ी हुई एक मुद्दे के ऊपर सुनवाई करेंगे। इसके अलावा आपको बताना चाहूँगा 26 जून, जी हाँ, फोर्थ जुलाई के अलावा twenty six June is also very important date, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स जून को इस कंपनी के क्वार्टर फोर की अर्निंग्स रिलीज होंगी, यानी एंटरप्राइज बिजनेस का रिजल्ट आएगा reliancecommunicationltd के, और वहाँ से हमें पता चलेगा कि क्या और क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। समझ रहे हैं? तो ये लोअर सर्किट कोई स्पेसिफिक कारण नहीं है इसका, ये एक, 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 एक ट्रेंड था और ये ट्रेंड इसके ऊपर भी अप्लाई हो गया, और ये ट्रेंड आपको टूटता हुआ भी नज़र आ सकता है बहुत जल्द ही। दूसरी चीज़, इस तरीके के जितने भी स्टॉक्स हैं सभी के अंदर ऑपरेटर अपना गेम बहुत अच्छे से खेलना जानते हैं। हम और आप लोग उसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते, सोच तक नहीं सकते कि वो किस एंगल से कब क्या कर दें। समझ रहे बात को? तो ऑपरेटर्स भी इसमें पूरी तरीके से इन्वॉल्व हैं इसको ऊपर तक चढ़ाने के लिए। और मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप धड़ाम से गिरा देंगे, वो गिराएंगे नहीं, वो धीरे धीरे चढ़ाएंगे और चढ़ाते रहेंगे। और इस तरीके से ऑपरेटर्स अपना काम तो करते ही हैं, उनको रोका नहीं जा सकता, इम्पॉसिबल है। समझ रहे बात को? तो देखिए अब सिचुएशन धीरे-धीरे क्या हो रही है, किस तरीके से इमर्ज हो रही है, ये डिफाइन करेगा इस कंपनी के स्टॉक मूवमेंट को लेकर के। समझ रहे हैं? तो आगे जो भी अपडेट होगी वो इस कंपनी से रियलिस्टिक कितनी ज़्यादा है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तब हम इसको बता सकते हैं कि हाँ ये किधर की तरफ हेड करेगा।
राइट। आप लोगों में से काफ़ी लोग इस डाउनवर्ड डायरेक्शन को देख करके बहुत ज़्यादा पैनिक हो रहे थे, बहुत ज़्यादा पैनिक हो रहे थे। लेकिन आप इतना पैनिक मत होइए, क्योंकि इतने दिनों से चढ़ रहा था, उस समय अगर आपका प्रॉफिट हो रहा था तो आप कहाँ थे बताइए? आप चाहते तो एग्ज़िट हो सकते थे, लेकिन अगर आप दृढ़ रखते हैं, यानी आप बहुत ही रिजिड हैं, आप फर्म्ड हैं अपने आप से, मतलब ठान रखा है कि नहीं हम इसको बेचेंगे ही नहीं, तो उस हिसाब से फिर आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं, आप भूल जाइए इसे, समझ रहे बात को। आप इसमें इन्वेस्टर हैं तो आप बोल सकते हैं इसको, आप बार बार ना देखिए वरना पैनिक बार बार होगा। रही बात, कुछ लोग ऐसे हैं जो इसमें प्रॉफिट ऑलरेडी बुक कर चुके हैं, वो उनकी चॉइस है। आप भी क्या प्रॉफिट बुक करके एंट्री एग्जिट कर चुके हैं या फिर अभी भी बैठे हैं, आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और बैठे हैं तो लॉस में बैठे हैं या फिर प्रॉफिट में हैं, आप ये मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। लॉस में है तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप होल्ड करके बने रहिए, देखते रहिए क्या सिचुएशन इमर्ज होती है। चांसेस भले ही कम क्यों ना हो, लेकिन है तो ज़ीरो थोड़े है, ज़ीरो नहीं है ना कम से कम। So I hope you like this small video. Reliance Communication Limited, देखते हैं आगे कि आज क्या होता है पूरे दिन में। Let's hope for the best, right? So take care, goodbye.